Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Good morning बच्चों, स्वागत है आपका Mega Classes में। बच्चों आज हम लोग इस वीडियो में क्लास 10th के मैथ का चैप्टर 13 पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन का पहला अभ्यास यानी prashnawali 13.1 के एनसीईआरटी बुक में जितने भी मैथ पूछे गए हैं उस सब का सोल्यूशन आज हम लोग देखेंगे। एनसीईआरटी बुक में आप देखिएगा 9 क्वेश्चन पूछा गया है, तो 9 क्वेश्चन का सोल्यूशन आज आपको इस वीडियो में बताया जाएगा। इसलिए आप वीडियो को लास्ट तक देखें और अगर आपको वीडियो पसंद आए इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि जैसे ही आप लोग के लिए कोई वीडियो डालेंगे उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा और आप उस वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का क्वेश्चन। देखिए पहला क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, दो घनों जिनमें से प्रत्येक का आयतन 64 सेंटीमीटर क्यूब है के संलग्न फलकों को मिलाकर एक ठोस बनाया जाता है। देखिए दो घन दिया हुआ और दोनों को मिलाकर के एक ठोस बनाया जाता है। इससे प्राप्त घनाभ यानी जब दोनों ठोस को दोनों घन को हम मिलाएंगे तो एक घनाभ बनेगा और उसी घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना। ठीक है, अब देखिए ये जो आप देख रहे हैं पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन, इससे संबंधित जो बेसिक कॉन्सेप्ट था, बेसिक फॉर्मूला था, उसको बहुत ही आसान तरीके से आपको अगले वीडियो में बताया गया था। अगर आप उस वीडियो को नहीं देखे, हमारे चैनल पर नए हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ, वहां से जाकर के आप इसके बेसिक फॉर्मूला और कॉन्सेप्ट वाला वीडियो देख लीजिएगा। बहुत आसान शब्दों से आपको उसमें बताया गया कि कैसे हम जो भी आकृति दिया हुआ, जैसे घन दिया हुआ है, घनाभ दिया हुआ है, इसमें देखिए अर्धगोला दिया हुआ है, ठीक है, तो जो भी आकृति दिया हुआ है उसका फॉर्मूला बहुत ही आसान तरीके से आपको बताया गया था। तो चलिए दोस्तों देखते हैं आज हम लोग इसका सोल्यूशन करते हैं। दो घनों, तो सबसे पहले देखिए क्या करते हैं, जो दिया हुआ पार्ट है क्या है, दो घन दिया हुआ। तो हम लोग देखिए इसको इस डायग्राम से समझने का कोशिश कीजिएगा। देखिए दो घन हम लोग पहले बना लेते हैं। ये देखिए एक घन हो गया और एक घन और बना लेते हैं, ठीक है, ये दो घन हो गया। ठीक है, अब ये क्या कहता है कि दो घनों को मिला करके एक ठोस बनाया था। तो देखिए ये जो इसका फलक है और ये इसका फलक है, दोनों को एक साथ जोड़ देंगे तब ये देखिए घनाभ का आकार ले लेगा। देखिए ये जो है इस आकृति में आ जाएगा। ठीक है, अब देखिए चूंकि दिया हुआ है घन का आयतन 64 सेंटीमीटर क्यूब। अब देखिए घन का जो आयतन होता है वो भुजा का क्यूब होता है, यानी एक किनारे का क्यूब होता है। अब 64 को हम लिख सकते हैं 4 सेंटीमीटर का क्यूब, तो ये कैंसिल हो जाएगा और जो घन का एक किनारा आ जाएगा, भुजा आ जाएगा, वो भुजा आ जाएगा 4 सेंटीमीटर और इसको हम लोग दर्शा देंगे ए से, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए ये जो घन है इसका तो एक साइड ये आ गया, चलिए 4, ये आ गया 4 और ये भी आ गया 4, ठीक है। ये घन जो है इसका भी 4, ये देखिए 4 और ये गहराई भी आ गया 4। अब ये जो घनाभ बना हुआ है उसका डायमेंशन देखिएगा तो ये जो देखिए ये जो फलक है इसका तो 4 ही रह जाएगा, यानी एल है, ये यहां से इसको बी बोलेंगे चौड़ाई और ये इसका गहराई इसको एच बोलेंगे, ठीक है। अब देखिए एल कितना हो जाएगा, तो अब हम लोग देखेंगे कि घनाभ की लंबाई यानी एल हो जाएगा किसके बराबर हो जाएगा, देखिए ये दोनों सेम रहेगा यानी एल हो जाएगा 4 के बराबर। उसके बाद घनाभ की अगर हम चौड़ाई निकालेंगे बी, तो देखिए चौड़ाई कितना हो जाएगा, चौड़ाई हो जाएगा 2a के बराबर, है ना। देखिए ये 4 और ये 4 यानी कि हो जाएगा 4 प्लस 4 यानी कि 8 सेंटीमीटर। और उसके बाद ये गहराई देखिए गहराई भी उतना ही रह जाएगा यानी 4 रह जाएगा, तो ये गहराई इसको हम लोग ऊंचाई बोल लेंगे, तो ये ऊंचाई h हो जाएगा 4 सेंटीमीटर। अब पूछ क्या रहा है, घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल, तो हम लोग घनाभ के पृष्ठीय क्षेत्रफल का फॉर्मूला लगा देंगे। देखिए घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल, इसका फॉर्मूला होता है 2 into LB plus BH plus HL, ठीक है। अब यहाँ पर मान लीजिए 2L यानी कि लंबाई, तो लंबाई कितना है देखिए 4 है, 4 और गुना बी, बी कितना है देखिए 2a यानी कि 8 है, प्लस BH, तो देखिए बी कितना है 2a यानी कि 4 दूनी 8 है ना, 4 और 4 8 हो गया है, और इंटू बी और एच है, तो एच देखिए कितना है 4 है, प्लस एच, तो एच ये देखिए 4 है, और गुना एल, तो एल देखिए कितना है 4 है। अब यहाँ पर देखिएगा 2 8 चौके 32 प्लस 8 चौके 32 और प्लस 4 चौके 16। अब देखिए 32 और 32 64 और 64 और 16 80 और 80 गुणा 2 करेंगे तो 160, तो 160 सेंटीमीटर स्क्वायर दोस्तों इसका आंसर आ जाएगा। यानी कि ये जो दो घन के फलकों को मिला करके ये घनाभ बनाया गया है, उस घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना आ जाएगा 160 सेंटीमीटर स्क्वायर। चलिए इसका सोल्यूशन हो गया। अब हम लोग देखते हैं दूसरा क्वेश्चन। एक बर्तन है, कोई बर्तन एक खोखले गोले अर्ध गोले के आकार का है। देखिए एक बर्तन है जो खोखले गोले के समान है, ठीक है। यानी यहाँ पर देखिए अगर इसको हम एक चित्र से समझने का कोशिश करेंगे तो ये एक देखिए अर्धगोलीय बर्तन है, ठीक है। ये क्या है, एक अर्धगोलीय बर्तन है, ठीक। अब कहता है कि जिसके ऊपर एक खोखला बेलन आरोपित है, यानी देखिए ये जो आप अर्धगोला बर्तन देख रहे हैं, इस बर्तन के ऊपर एक खोखला बेलन रखा हुआ है। तो यहाँ पर देखिए इसके ऊपर इस प्रकार से एक बेलन रखा हुआ है, ठीक है। ये बेलन का वृत्तीय भाग हो गया ऊपर वाला, ठीक, ये हो गया। ये तो ऊपर जो ब्लू वाला पिक्चर देख रहे हैं ये क्या है, बेलन, और नीचे जो है वो खोखला बर्तन है। अब कहता है कि अर्धगोला का व्यास, यानी कि देखिए अर्धगोला किसका है, वो बर्तन। तो ये जो देखिए ये अर्धगोला जो है इसको अगर आप इस प्रकार से दर्शाइएगा, ये इस प्रकार से, तो ये वाला जो व्यास दिया हुआ है वो दिया हुआ है 14 सेंटीमीटर। अब यहां पर हम लोग लिख लेते हैं, दिया हुआ है अर्ध गोला का व्यास बराबर 14 सेंटीमीटर, इसीलिए अर्धगोला का त्रिज्या कितना हो जाएगा, आधा, यानी कि 7 सेंटीमीटर, ठीक। अब कहता है और इस पात्र, यानी कि ये जो पूरा पात्र बन चुका है अर्धगोला और बेलन को मिलाकर के, इसकी कुल ऊंचाई 13, यानी कि देखिए ये जो पात्र है इसकी कुल ऊंचाई यानी कि ये है 13 सेंटीमीटर। तो इस बर्तन का आंतरिक भाग, यानी कि देखिए यहाँ ये आंतरिक भाग का ये पूरा हमको क्षेत्रफल पूछ रहा है, पृष्ठीय क्षेत्रफल पूछ रहा है। अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, देखिए ये जो पात्र बना हुआ है ये दो पार्ट से मिलकर के बना हुआ है, एक नीचे का पार्ट अर्धगोला और एक ऊपर का बेलन। तो दोनों का पृष्ठीय क्षेत्रफल अगर हम जोड़ देते हैं तो हमको बर्तन का आंतरिक पृष्ठीय क्षेत्रफल मिल जाएगा। तो अब यहाँ पर ध्यान देना है कि देखिए चूंकि अगर हम केवल बेलन भाग का ऊंचाई निकालें, ऊंचाई यानी एच, तो कितना निकल जाएगा, देखिए समझिए ये टोटल है 13, ठीक। 13 में देखिए ये जो खोखला बेलन है इसका व्यास है 14, तो इसका त्रिज्या कितना हो जाएगा 7। तो त्रिज्या तो हम इसे भी निकाल सकते हैं। देखिए ये मान लीजिए कि केंद्र है, ये वो केंद्र है, तो ओ से परिधि को मिलाएगा तो त्रिज्या, तो अगर यहां से देखिए ये 7 रहेगा तो त्रिज्या भी कितना रहेगा 7, तो यानी कि ये देखिए ये 7 हो गया। अगर ये 7 है तो ये कितना बचा हुआ रह जाएगा 6, क्योंकि 7 और 6 कितना हो जाएगा 13, तो यानी कि इसको हम लिख सकते हैं 13 माइनस 7, यानी यह आ जाएगा 6 सेंटीमीटर ऊंचाई। अब हम निकाल देते हैं, इसीलिए ये जो बर्तन का आंतरिक पृष्ठ क्षेत्रफल पूछ रहा है उसको निकाल लेते हैं। बर्तन का आंतरिक पृष्ठीय क्षेत्रफल, तो बर्तन का आंतरिक पृष्ठीय क्षेत्रफल हो जाएगा बेलनाकार भाग का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, और इसमें से ये जो अर्धगोला है, अर्धगोला का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल। अब दोनों को रख दीजिए। अब देखिए बेलनाकार भाग का पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है 2 पाई r h, 2 pi r h। उसके बाद अर्धगोला का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल होता है 2 पाई are square. अब यहाँ पर देखिए 2 पाई are 2 pi r दोनों में, तो 2 पाई आर हम लोग कॉमन ले सकते हैं, तो 2 पाई आर कॉमन ले लेंगे, क्या बचेगा h plus are. अब मान रख दीजिए, देखिए 2 पाई का मान 22/7 ले लीजिए और आर त्रिज्या कितना है 7 है, उसके बाद इंटू एच प्लस are, तो एच देखिए कितना है, एच है 6 और प्लस are कितना है 7। अब यहाँ देखिए 7 से 7 कट जाएगा और 22 दूनी 44 और गुना 7 और 6 13, तो 44 गुना 13 अगर हम लोग करेंगे तो 532 आएगा। तो 532 सेंटीमीटर स्क्वायर देखिए ये जो पूरा पात्र बन गया उसका आंतरिक पृष्ठीय क्षेत्रफल आ गया। तो दोस्तों ये देखिए क्वेश्चन नंबर 1 और 2 का सॉल्यूशन हो गया, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर आपको नेक्स्ट क्वेश्चन बताया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 3 नंबर में है, एक खिलौना त्रिज्या 3.5 सेंटीमीटर वाले एक शंकु के आकार का, यानी देखिए एक खिलौना जो है वो इस प्रकार का 3.5 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले, यानी कि देखिए ये जो शंकु का ये जो वृत्तीय भाग है इसका केंद्र यहाँ पे मान लीजिए कि O है और ये इसको मिलाने वाला जो है त्रिज्या ये है 3.5 सेंटीमीटर, ठीक। और ये शंकु का हाइट हो जाएगा h, और ये जो आप देख रहे हैं ये शंकु का तिरछी ऊंचाई, शंकु का तिर्यक लंबाई, इसको L कहेंगे, ठीक है। अब कहता है कि जो उसी त्रिज्या वाले एक अर्धगोले पर आधारित होता है, समझिए एक खिलौना ही हो गया 3.5 सेंटीमीटर त्रिज्या का शंकु, और ये कहाँ रखा हुआ है तो ये एक इतना ही त्रिज्या यानी कि 3.5 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक अर्धगोला पर रखा हुआ है। यानी यहाँ पर देखिए ये जो रखा हुआ है वो ये एक अर्धगोला पर इस प्रकार से रखा हुआ, और ये अर्धगोला जो है इसका भी त्रिज्या है 3.5। तो मान लीजिए देखिए ये इसका अगर सेंटर है अर्धगोला का और इसको यहाँ से अगर मिलाते हैं तो देखिए ये क्या करेगा, त्रिज्या का काम कर देगा किसका, नीचे वाला गोला का। तो गोला का त्रिज्या भी कितना है 3.5 सेंटीमीटर, ठीक है।
अब कहता है इस खिलौने की संपूर्ण ऊंचाई 15.5 सेंटीमीटर, यानी कि यहां से लेकर के गोलीय भाग और शंकु दोनों का ये कुल ऊंचाई दिया हुआ है 15.5 सेंटीमीटर। इस खिलौने का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करिए। देखिए तो खिलौने का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए शंकु भाग का पृष्ठीय क्षेत्रफल और अर्धगोला भाग का पृष्ठीय क्षेत्रफल दोनों को जोड़ देंगे तो निकल जाएगा ये जो पूरा आपका खिलौना है उसका संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, देखिए अगर हम शंकु भाग का पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालेंगे तो फॉर्मूला होता है पाई आर एल, एल का मान इसमें नहीं दिया हुआ तो पहले हम लोग एल निकाल लेते हैं। तो देखेंगे कि शंकु का तिर्यक लंबाई या तिर्यक ऊंचाई एल, तो एल बराबर होता है under root h square plus r square. ठीक है, देखिए ये h square plus r square यानी कि ये त्रिज्या और ये फॉर्मूला पाइथागोरस प्रमेय लग करके आप देखिए ये वाला पार्ट एक त्रिभुज जैसा बन रहा है ना, अगर ये त्रिभुज जैसा बन रहा है तो जो एल है वो कर्ण हो जाएगा, तो कर्ण का स्क्वायर इक्वल टू लंब का स्क्वायर जोड़ आधार का स्क्वायर, और फिर यहाँ से एल का स्क्वायर हटेगा तो रूट बन जाएगा। अब यहाँ पर देखिए मान रख दीजिए एच का स्क्वायर। अब एच देखिए लेना है केवल शंकु का, क्योंकि हम शंकु का निकाले तो शंकु का एच इतना ही है। अब देखिए यहाँ से टोटल जो है वो है 15.5, तो शंकु का ऊंचाई कितना हो जाएगा 15.5 में से ये वाला जो है उसको हटा दीजिए, अगर इसको हम हटा देते हैं तो ये शंकु ही रह जाएगा ना, तो ये ऊंचाई कितना हो जाएगा, अगर 12.5 में से 3.5 हटा देते हैं तो ये हो जाएगा 12 सेंटीमीटर। ठीक है, 15.5 में 3.5 हटा देंगे तो ये जाएगा 12, तो 12 का स्क्वायर प्लस are कितना है 3.5, तो 3.5 का स्क्वायर। अब देखिएगा 12 का स्क्वायर होता है 144 प्लस 35 का स्क्वायर करेंगे तो आएगा 1225 और दो अंक पर दशमलव। अब फिर इसको देखिए जोड़ेंगे तो 156.25 हो जाएगा रूट में, और 156.25 अगर हम यहाँ से देखिए दशमलव को हटा देते हैं तो इसको हम लिख सकते हैं 156.25 और बटा 100 और इसका क्या है पूरा का वर्गमूल। अब देखिए 156 और 25 ये होता है 125 का वर्गमूल और नीचे क्या है 100, तो 100 का वर्गमूल हो जाएगा 10। ठीक है, अब ये कितना जाएगा 12.5 सेंटीमीटर क्या गया तिर्यक लंबाई एल। अब अगर तिर्यक लंबाई एल निकल गया है तो अब हम खिलौने के संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल को ज्ञात कर सकते हैं। तो लिखेंगे शंकु का, शंकु नहीं खिलौने का, खिलौने का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर क्या हो जाएगा, ये अर्धगोला का पृष्ठीय क्षेत्रफल, अर्धगोला का पृष्ठीय क्षेत्रफल, और इसमें प्लस देखिए ये अर्धगोला नीचे ऊपर क्या है, ऊपर शंकु है, तो शंकु का भी पृष्ठीय क्षेत्रफल जोड़ दीजिए, शंकु का पृष्ठीय क्षेत्रफल, ठीक है। अब मान रख दीजिए, देखिए अर्धगोला का पृष्ठीय क्षेत्रफल कल आपको बताया गया था 2 पाई are square, ठीक है, प्लस शंकु का पृष्ठीय क्षेत्रफल ये भी आपको कल बता दिया गया था पाई आर एल। अब मान रख दीजिए, देखिए क्योंकि देखिए दोनों का तो त्रिज्या सेम है, अगर दोनों का त्रिज्या सेम है तो हम लोग आर और पाई को कॉमन ले सकते हैं, तो आर और पाई को कॉमन ले लीजिए। अच्छा, अगर दोनों का त्रिज्या सेम नहीं रहता तो कॉमन नहीं होता, क्योंकि यहाँ पर दिया हुआ देखिए दोनों का त्रिज्या सेम है, ठीक है। अब देखिए क्या बच जाएगा, 2, एक आर निकल गया तो एक आर और प्लस are निकल गया है तो एल। अब यहाँ से देखिए पाई का मान हो जाएगा 22/7 गुना आर, आर का मान कितना है देखिए त्रिज्या दिया हुआ है 3.5, तो 3.5 को हम लिख सकते हैं 7/2, तो 7/2, 2 आर को हम लिख सकते हैं 7/2 प्लस एल कितना है देखिए 12.5, 12.5। अब यहाँ से देखिएगा तो ये 7 से 7 कैंसिल हो जाएगा और 11 दूनी 22 कट जाएगा। अब यहाँ पर देखिए ये 2 से 2 कट जाएगा, तो बाहर क्या रहेगा 11 और अंदर हो जाएगा देखिए 7 और 12.5, तो 12 और 7 कितना देगा 19.5। अब अगर हम इसको जोड़ गुना करेंगे तो 195 और 195, 5 9 5 14, बाकी 1, 19 1 20 और 21, तो 21 यानी कि 214.5 सेंटीमीटर स्क्वायर देखिए इसका क्षेत्रफल आ जाएगा। जो ये क्वेश्चन में दिया हुआ था कि ये खिलौना है, ऊपर शंकु नीचे अर्धगोला पर रखा हुआ, तो ये पूरा का जो क्षेत्रफल पूछ रहा था वो कितना आएगा 214.5 सेंटीमीटर आएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए चौथा, भुजा 7 सेंटीमीटर वाले एक घनाकार ब्लॉक के ऊपर एक अर्धगोला रखा हुआ है। यानी देखिए 7 सेंटीमीटर भुजा वाले एक घनाकार ब्लॉक रखा हुआ, यानी कि एक अगर हम यहाँ पर देखिए एक घन इस प्रकार से रख लेते हैं, ये देखिए घन हो गया और इस घन के ऊपर एक अर्धगोला यहाँ पर रखा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए एक अर्धगोला इस प्रकार से एक अर्धगोला रखा हुआ है, ये नीचे अर्धगोला का वृत्तीय पार्ट हो गया, ठीक है। तो ये अर्धगोला इस प्रकार से यहाँ पर रखा हुआ है, ठीक है। ये देखिए इसका वृत्तीय पार्ट हो गया और ये अर्धगोला का ये व्यास हो गया, ठीक है। अब कहता है कि अर्धगोला का अधिकतम व्यास क्या होगा। आप समझिए देखिए 7 सेंटीमीटर भुजा वाला, यानी देखिए इसका भुजा 7, ये 7, ये 7, ये 7, ये सब का सब भुजा कितना है 7 है, ये वाला 7। तो ये देखिए जो व्यास होगा अर्धगोला का अधिकतम वो 7 हो जाएगा। तो एक आंसर तो आ गया कि जो अर्धगोला रखा हुआ है उसके ऊपर अर्धगोला का अधिकतम व्यास वो 7 सेंटीमीटर ही हो सकता है। अब इस प्रकार बने ठोस का पृष्ठीय क्षेत्रफल, अब देखिए ये जो बन चुका है इसका पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो इसका पृष्ठीय क्षेत्रफल कैसे ज्ञात होगा? पहले तो ये घन है तो घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल, उसके बाद उस पर ये गोला रखा हुआ है तो गोला का पृष्ठीय क्षेत्रफल। जब गोला का पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालेंगे तो देखिए ये जो नीचे वाला ये जो वृत्तीय भाग है इसका क्षेत्रफल तो इसमें सटा हुआ तो उसका क्षेत्रफल तो निकल जाएगा, इसका मतलब ये वाला क्षेत्रफल को माइनस करना पड़ेगा तब जाकर के निकलेगा। इसको इस प्रकार से समझिए, जैसे ये देखिए, ये मान लीजिए कि ये एक घन है, ठीक है। अब इस घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल हमने निकाल लिया, तो इस घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल हो जाएगा 6 भुजा स्क्वायर, यानी कि घन का। तो अगर 6 भुजा स्क्वायर निकाले तो 6 वो आ गया, और उसी पर एक गोला जो है वो इस प्रकार से एक गोला रखा हुआ। तो देखिए ये जो कॉन्टेक्ट में नीचे वाला है, ठीक है, तो नीचे वाला जो गोला है ये वृत्त रहता तो पाई आर स्क्वायर, इसको तो हटा देना पड़ेगा क्योंकि इसी के संपर्क में, तो इसका तो क्षेत्रफल निकल गया है उसी में 6 भुजा स्क्वायर में। तो केवल हमको ये जो गोला ऊपर ऐसे बना हुआ है इसका निकालना है। तो ये गोला का 2 पाई आर स्क्वायर और उसमें नीचे का जो पेंदे सा गोल रहेगा उसका पाई आर स्क्वायर माइनस करना पड़ेगा। यानी इसको हम ऐसे लिखेंगे, देखिए लिखेंगे कि ठोस का पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर हो जाएगा घन का यानी घनाकार ब्लॉक का पृष्ठीय क्षेत्रफल, ठीक, प्लस उसमें कर दीजिए ये जो पूरा गोला है, अर्ध गोला का पृष्ठीय क्षेत्रफल, ठीक है, और इसमें घटाइएगा क्या, तो अर्ध गोला का वृत्तीय भाग का क्षेत्रफल, वृत्तीय भाग का क्षेत्रफल। यानी फिर से समझ लीजिए, ये पूरा जो घनाकार ब्लॉक है उसका क्षेत्रफल में से ये पूरा गोला का क्षेत्रफल जोड़ दीजिए, और ये जो गोला का नीचे वाला पेंदी है उसका क्षेत्रफल यानी वृत्तीय भाग का क्षेत्रफल हटा दीजिए। अब कर लेते हैं, तो देखिए ये जो ठोस है इसका क्षेत्रफल निकालने के लिए घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल तो होता है 6 और भुजा का स्क्वायर, यानी भुजा को हम ए से लिख देते हैं, ये जो 7 दिया हुआ ये है, ठीक है, प्लस अर्ध गोला का पृष्ठीय क्षेत्रफल, तो अर्ध गोला का पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है 2 पाई आर स्क्वायर, जैसे यहाँ पर भी देखिए बताया गया था अर्ध गोला का पृष्ठीय क्षेत्रफल 2 पाई आर स्क्वायर, और माइनस करना है वृत्तीय भाग का, तो वृत्त का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर. अब देखिएगा 6 भुजा का स्क्वायर, तो भुजा कितना है 7, तो 7 का स्क्वायर 49। फिर देखिए 2 पाई आर स्क्वायर में से 1 पाई आर स्क्वायर चला जाएगा, तो कितना बचेगा, पाई आर स्क्वायर बचेगा। अब यहाँ पर देखिएगा 49 गुना 6 कीजिए तो 9 6 54 के 4 बाकी 5 और 6 6 24 और 5 29, यानी 294।
प्लस पाई का मान 22/7 रख लीजिए और आर का स्क्वायर। अब देखिए आर क्या है, त्रिज्या। देखिए जब अधिकतम व्यास 7 है तो उसका त्रिज्या कितना हो जाएगा, आधा, यानी कि 7/2, तो 7/2, और चूंकि यहाँ स्क्वायर है तो दो बार गुना करना पड़ेगा, तो 7/2 एक बार और कर लेते हैं। अब देखिए 7 से 7 कट जाएगा और 11 दूनी 22 कट जाएगा, तो बचा हुआ कितना रह जाएगा 294 प्लस 11 7 77/2, 77/2। अब इसको यहां से अगर हम लोग करेंगे तो देखिएगा 294 प्लस 77/2, अगर हम इसको डिवाइड करते हैं तो ये आ जाएगा 38.5, ठीक है। अब इसको जोड़ लीजिए तो 0.5, 8 4 12 का 2, बाकी 1, 9 3 12, 1 13, बाकी 1, 2 और 1 3, तो 332.5 सेंटीमीटर स्क्वायर देखिए ये इसका आंसर आएगा। तो ये देखिए 3 और 4 दोनों का हो गया, दोनों का स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर आपको नेक्स्ट क्वेश्चन बताया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 5 नंबर में क्या है, एक घनाकार ब्लॉक के एक फलक को अंदर की ओर से काटकर एक अर्धगोला गड्ढा इस प्रकार बनाया गया है कि अर्धगोला का व्यास घन के एक किनारे के बराबर है। शेष बचे ठोस का पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। यानी देखिए एक घनाकार ब्लॉक, ठीक है, ये एक घनाकार ब्लॉक बन गया। अब इस घनाकार ब्लॉक के एक फलक को देखिए, मान लीजिए कि ये ऊपर का जो फेस है, ऊपर का ये जो फलक है, ये इसको ब्लैक कर देते हैं। ये देखिए इस फेस से यहां से एक अर्धगोलाकार गड्ढा काट लिया जाता है, यानी कि यहां से देखिए एक अर्धगोलाकार गड्ढा इस प्रकार से, अर्धगोलाकार गड्ढा ये इस प्रकार से यहां से काट लिया जाता है, ठीक है। ये अर्धगोला हो गया और ये अर्धगोला का ऊपर वाला वृत्त ये भाग हो गया, ये यहां से काट लिया, ठीक। इस प्रकार काट लेता है कि अर्धगोला का व्यास घन के एक किनारे के बराबर है। नहीं देखिए अगर घन का एक किनारे यहाँ पर मान लेते हैं कि घन का एक किनारा ए है, इसीलिए जो अर्धगोला काटा गया है अर्धगोला का व्यास वो भी कितना हो जाएगा, ए हो जाएगा। इसीलिए अर्धगोला का अगर हम लोग त्रिज्या लिखें तो त्रिज्या कितना लिखेंगे, व्यास का आधा यानी कि a/2, ठीक है। अब शेष बचे ठोस का क्षेत्रफल ज्ञात करना, तो निकाल लेते हैं। शेष ठोस का पृष्ठीय क्षेत्रफल, अब देखिए पहले है क्या, एक घन है, तो घन के पृष्ठीय क्षेत्रफल में से एक गोला जो काट करके बाहर निकाल लिया उसका क्षेत्रफल माइनस कर देंगे। तो लिखेंगे घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल प्लस अर्धगोला का पृष्ठीय क्षेत्रफल, और इसमें से घटा देंगे। देखिए ये जो अर्धगोला का पृष्ठीय क्षेत्रफल हुआ उसमें से ये जो वृत्तीय भाग है यानी कि अर्धगोला का वृत्तीय भाग का क्षेत्रफल उसमें से माइनस कर देंगे। तो अब लिख देते देखिए घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है 6 भुजा स्क्वायर यानी कि 6 और एक किनारा ये है तो ए का स्क्वायर प्लस अर्धगोला का पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है 2 पाई और आर का स्क्वायर प्लस माइनस वृत्तीय भाग यानी पाई आर स्क्वायर। अब देखिए 6a square plus देखिए 2 पाई आर स्क्वायर में से पाई आर स्क्वायर चला जाएगा, क्या बचेगा 1 पाई आर स्क्वायर बचेगा। अब 6a square plus pi का मान 22/7 और इंटू are माने त्रिज्या, तो त्रिज्या कितना है देखिए a/2, तो a/2 का स्क्वायर ए स्क्वायर बटा 2 का स्क्वायर 4 हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए ये 11 दूनी 22, 2 दूनी 4 कट जाएगा तो बचा हुआ रह जाएगा देखिए यहाँ पे 6a square plus कितना हो जाएगा देखिए 11a square और बटा 7 दूनी 14। अब इसका भिन्न का जोड़ कर लेंगे तो 14 6 84 ए स्क्वायर प्लस 11a square बटा 14, तो 84 और 11 करते हैं तो हो जाएगा 95 ए स्क्वायर बटा 14, यही आपका देखिए आंसर हो जाएगा। अब दूसरा क्वेश्चन देखिए, दवा का एक कैप्सूल एक बेलन के आकार का है जिसके दोनों सिरों पर एक एक अर्धगोला लगा हुआ है। देखिए आकृति 13.10, यानी देखिए ये जो आकृति दिया हुआ एक एक कैप्सूल का है और ये कैप्सूल का देखिए ये वाला जो पार्ट है वो बेलन का और ये जो दोनों सिरा है वो उस पर एक एक अर्धगोला, एक अर्धगोला इधर एक अर्धगोला इधर लगा। पूरे कैप्सूल का यानी कि ये बेलन और ये अर्धगोला सहित लंबाई है 14 मिलीमीटर और उसका व्यास यानी कि ये जो देखिए अर्धगोला है इसका व्यास जो है वो कितना है 5 मिलीमीटर। तो ये पूरे का पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालना, तो निकाल लेंगे क्या, एक बेलन है दो अर्धगोला है, तो बेलन का पृष्ठीय क्षेत्रफल और अर्धगोला दो, दोनों का पृष्ठीय क्षेत्रफल जोड़ दीजिए, निकल जाएगा पूरा पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो निकाल लेते हैं यहाँ पे कैप्सूल का पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर हो जाएगा बेलन भाग का पृष्ठीय क्षेत्रफल और प्लस दोनों साइड का जो दो अर्धगोला है, दो अर्धगोला का पृष्ठीय क्षेत्रफल। मान रख दीजिए, देखिए बेलन का पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है 2 पाई आर एच प्लस दो अर्धगोला, देखिए एक अर्धगोला का होता है 2 पाई are square, तो दो है तो दो से इसको गुना कर देंगे। अब यहां पर देखिए 2 पाई आर एच प्लस ये हो जाएगा 4 पाई are square. अब देखिए 2 पाई are common ले लेते हैं, तो यहाँ पर
h plus 2 are ये हो जाएगा। अब उसके बाद देखिए 2 पाई का मान 22/7, फिर आर जो है त्रिज्या, इसका मान देखिए यहाँ पे दिया हुआ है 5 मिलीमीटर, तो उसका आधा हो जाएगा 5/2। अब एच का मान देखिए बेलन के लिए, ये देखिए पूरा जो ये दिया हुआ है
14, वो दिया हुआ है पूरा कैप्सूल का, लेकिन हमको लेना है केवल बेलन का। तो इधर देखिए ये यहाँ से यहाँ त्रिज्या जो है वो 2.5 है और ये 2.5 है, तो दोनों मिलकर कितना हो जाएगा 5 हो जाएगा। तो 5 अगर माइनस करते हैं
तो ये बच जाएगा 14 में से 5 जाएगा तो 9, तो एच का मान यहाँ पर हम लोग 9 रखेंगे,
प्लस 2 गुना आर का मान रखेंगे 5/2 और ये 2 से 2 खत्म हो जाएगा।
फिर देखिए ये 22 गुना 5 करेंगे तो 22 गुना 5 110 हो जाएगा बटा 7, और फिर 9 प्लस 5 करेंगे तो ये हो जाएगा 14। अब देखिए अगर हम इसको 7 से काटेंगे 7 दूनी 14 और 110 गुना 2 बचा रहेगा तो 220 सेंटीमीटर स्क्वायर इसका देखिए आंसर आ जाएगा। तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर आपको नेक्स्ट क्वेश्चन बताया जाएगा।
क्वेश्चन नंबर 7 में देखिए, कोई तंबू एक बेलन के आकार का है जिस पर एक शंकु अध्यारोपित है। अरे देखिए अगर इसका डिजाइन देखेंगे तो ये देखिए एक तंबू है जो ये एक बेलन के आकार का है और इस बेलन पर एक शंकु अध्यारोपित है। तो यहाँ पर देखिए इस पर एक शंकु इस प्रकार से अध्यारोपित है, ठीक। अब कहता है कि यदि बेलनाकार भाग की ऊंचाई और व्यास क्रमशः 21 और 4 सेंटीमीटर 4 मीटर है, यानी देखिए यहाँ पे दिया हुआ क्या है, तो दिया है बेलनाकार भाग की ऊंचाई, बेलनाकार भाग की ऊंचाई इसको एच से लिख लेते हैं, और ये कितना है 21 मीटर, ठीक। यानी ये जो ऊंचाई है बेलनाकार भाग का, ये ब्लू लाइन, ये है 21 मीटर। और बेलनाकार भाग का व्यास, यानी ये जो व्यास ये दिया हुआ है, ये दिया हुआ कितना 4 मीटर, 4 मीटर। यानी बेलनाकार भाग का जो त्रिज्या हो जाएगा आर, वो हो जाएगा 2 मीटर। अब कहता है कि शंकु की तिर्यक ऊंचाई, यानी ये जो शंकु है, ये शंकु जो है इसका तिर्यक ऊंचाई जो है वो दिया हुआ है, यहाँ से ये तिर्यक ऊंचाई कहलाता है, ये दिया हुआ है 2.8 मीटर, ये 2.8 मीटर, ठीक है। तो इस तंबू को बनाने में प्रयुक्त कैनवास का क्षेत्रफल ज्ञात करें, ठीक है। तो ये देखिए तंबू जो है ये पूरा को बनाने में कितना कैनवास होगा उसका क्षेत्रफल ज्ञात करना है। साथ ही 500 रुपये प्रति मीटर स्क्वायर के दर से इसमें प्रयुक्त कैनवास का लागत ज्ञात कीजिए। पहले देखिए इसका क्षेत्रफल निकाल लेते हैं, उसके बाद ये जो रेट पूछ रहा है उसको निकाल लेंगे, ठीक है। अब देखिए इसका क्षेत्रफल कैसे निकलेगा, देखिए नीचे बेलन का भाग और ऊपर क्या है शंकु, दोनों का पृष्ठीय क्षेत्रफल अगर हम जोड़ देते हैं तो इस तंबू को बनाने में कितना कैनवास खर्च होगा वो निकल जाएगा। तो यहाँ पर हम लोग निकाल लेते हैं, तंबू को बनाने में प्रयुक्त कैनवास का क्षेत्रफल बराबर हो जाएगा ऊपर वाला पार्ट यानी कि शंकु का पृष्ठीय क्षेत्रफल और नीचे का पार्ट जो है बेलन का पृष्ठीय क्षेत्रफल, दोनों को जोड़ लेंगे, बेलन का पृष्ठीय क्षेत्रफल। अब देखिए शंकु का पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है पाई आर एल प्लस बेलन का पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है 2 पाई आर एच। अब यहाँ पर देखिए दोनों में से पाई आर कॉमन ले सकते हैं, तो ये बच जाएगा एल प्लस 2 और एच। अब मान रख लीजिए, देखिए पाई का मान 22/7 और आर त्रिज्या कितना है 2 मीटर, एल शंकु का तिर्यक लंबाई ये 2.8 प्लस 2 और एच बेलन का हाइट, देखिए बेलन का ऊंचाई दिया हुआ 2.1 मीटर, बेलन का ऊंचाई दिया हुआ है यहाँ पे देखिए सुधार लीजिए 2.1 मीटर और ये 2 गुना एच, तो एच है 2.1 मीटर। चलिए ठीक है। अब देखिए इसको अगर हम लोग करते हैं तो यह देखिएगा 22 दूनी 44/7 हो जाएगा, 44/7, ठीक है। ब्रैकेट देखिए 21 दूनी 42 यानी कि 4.2 और प्लस कितना है 2.8। अब उसके बाद यहाँ से देखिएगा तो ये हो जाएगा देखिए 44/7 और ब्रैकेट का मतलब गुना हो गया, और देखिए 42 और 28 को जोड़ेंगे तो 70 आएगा, यानी कि 7.0 आ जाएगा। तो 7.0 मतलब 7, ये देखिए 7 से 7 कट जाएगा तो कितना बच जाएगा 44 मीटर स्क्वायर। देखिए आपका आंसर हो जाएगा, एक आंसर हुआ ये देखिए क्षेत्रफल। अब कहता है कि 500 रुपये प्रति मीटर स्क्वायर के दर से इसमें प्रयुक्त कैनवास का लागत ज्ञात कीजिए। देखिए चूंकि 1 मीटर स्क्वायर कैनवास का लागत दिया हुआ है 500 रुपया, इसीलिए कितना आ गया है देखिए 44, तो 44 मीटर स्क्वायर कैनवास का लागत कितना हो जाएगा, गुणा कर देंगे तो 500 गुना 44। अब देखिए गुणा कर लेंगे तो 2 गो 0, 4 5 20 का 0, बाकी 2 और 4 5 20 और 2 22, तो 22,000 रुपया देखिए इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो दो आंसर हो जाएगा इसमें, एक 22,000 रुपया लागत और एक कैनवास का क्षेत्रफल 44 मीटर स्क्वायर, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बताते हैं। क्वेश्चन नंबर 8 में देखिए ऊंचाई 2.4 सेंटीमीटर और व्यास 1.4 सेंटीमीटर वाले एक ठोस बेलन में से इसी ऊंचाई और इसी व्यास वाला एक शंक्वाकार खोल काट लिया जाता है। शेष बचे ठोस का निकटतम वर्ग सेंटीमीटर तक पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। यानी देखिए एक ये बेलन है इस प्रकार का, ठीक, और इस बेलन का ऊंचाई जो है वो है 2.4 सेंटीमीटर, ठीक है, और व्यास जो है इसका, ये जो व्यास है इसका ये दिया हुआ है 1.4 सेंटीमीटर वाला, और इस बेलन में से इसी ऊंचाई और इसी व्यास का एक शंक्वाकार खोल काट लिया जाता है। यानी कि देखिए यहां से एक शंक्वाकार खोल जो है इसी व्यास का और इसी ऊंचाई का यहां से इसे करके काट लिया गया है, ठीक है। ये शंक्वाकार, इसका भी ऊंचाई देखिए कितना हो जाएगा, ये 2.4 सेंटीमीटर, और इसका भी व्यास देखिए शंकु का कितना हो जाएगा, ये भी व्यास हो जाएगा 1.4 सेंटीमीटर, ठीक है। तो देखिए जब इसको काट लिया है तो ये जो बचा हुआ भाग रह गया है इसी का क्षेत्रफल हम लोग को से पूछ रहा है, ठीक है। अब देखते हैं, इसको निकाल लेते हैं। देखिए चूंकि दिया हुआ है बेलन की ऊंचाई बराबर, ऊंचाई इसको एच से डिनोट कर देते हैं, 2.4 सेंटीमीटर, और बेलन का व्यास दिया हुआ है 1.4 सेंटीमीटर, यानी कि इसको हम लिख सकते हैं 0. नहीं, इसका त्रिज्या यानी कि बेलन का त्रिज्या हो जाएगा 0.7 सेंटीमीटर, आधा हो जाएगा, तथा काटे गए शंकु का ऊंचाई वही रह जाएगा 2.4 सेंटीमीटर, क्योंकि दोनों का तो देखिए इसी ऊंचाई मतलब ये और उसी व्यास, यानी इसका जो व्यास रहेगा शंकु का त्रिज्या ही डायरेक्ट लिख देते हैं, इतना ही रह जाएगा, क्योंकि व्यास उतना है तो त्रिज्या आधा हो जाएगा 0.7 सेंटीमीटर। इसीलिए पहले हम लोग शंकु का तिर्यक ऊंचाई निकाल लेते हैं, आगे काम देगा। तो शंकु की तिर्यक ऊंचाई या तिर्यक लंबाई L हो जाएगा under root h square plus r square. अब मान रख दीजिए तो L square equal to L बराबर एच स्क्वायर, तो एच स्क्वायर कितना है देखिए 2.4, तो 2.4 का स्क्वायर करेंगे 24 का स्क्वायर 576, तो 5.76 और प्लस are का स्क्वायर, तो आर कितना देखिए 0.7, तो 7 का स्क्वायर 49 यानी कि 0.49। अब देखिए 576 प्लस 49 करेंगे 625 और 625 का वर्गमूल 25 यानी कि 2.5 और ये सेंटीमीटर आ जाएगा। ठीक है, अब हम लोग निकाल सकते हैं जो शेष बचा हुआ भाग है उसका क्षेत्रफल। तो लिखेंगे शेष बचे ठोस का पृष्ठीय क्षेत्रफल, पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर, अब देखिए ये पूरा बेलन है तो बेलन का पृष्ठीय क्षेत्रफल प्लस शंकु का पृष्ठीय क्षेत्रफल और प्लस बेलन का वृत्तीय भाग का क्षेत्रफल। ये देखिए ये जो बेलन का वृत्तीय भाग है उसका क्षेत्रफल अगर हम लोग कर लेते हैं तो निकल जाएगा ये क्षेत्रफल। तो अब देखिएगा बेलन का पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है 2 पाई आर एच प्लस शंकु का पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है पाई आर एल प्लस बेलन के वृत्तीय भाग, तो वृत्त का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर. अब सबका मान रखेंगे तो यहां से देखिएगा पाई आर, पाई आर और पाई आर, इसको कॉमन ले लेते हैं, तो कॉमन ले लेंगे पाई आर, तो बचा हुआ क्या रह जाएगा देखिए यहाँ 2 और एच बचा हुआ रह जाएगा प्लस एल रह जाएगा, पाई आर निकल गया एक आर रह जाएगा। अब सबका मान रख दीजिए तो पाई का मान 22/7, आर यानी कि त्रिज्या, त्रिज्या देखिए कितना है 0.7, 0.7 इंटू 2 और एच, एच कितना है देखिए 2.4 प्लस एल, एल कितना आ गया है देखिए एल आ गया है 2.5 प्लस are कितना है 0.7। अब इसको हल करिए, देखिए इसको हम काट देंगे 0.1 से और गुना कर देंगे तो हो जाएगा 2.2, 24 दूनी 48 प्लस 2.5 और प्लस 0.7। अब देखिए 2.2 गुना, अब इसको जोड़ते हैं, देखिए 7 5 12 और 8 20, 0 बाकी 2, 2 और 2 4 और 4 8 और एक अंक पर दशमलव। फिर 22 गुना 8 कर लेंगे, 82 76 से 176 और एक अंक पर दशमलव, तो 17.6 सेंटीमीटर स्क्वायर देखिए इसका आंसर आएगा। इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर आपको क्वेश्चन नंबर 9 बताएंगे। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 9 में क्या है, लकड़ी के एक ठोस बेलन के प्रत्येक सिरे पर एक अर्धगोला खोदकर निकालते हुए एक वस्तु बनाई गई। यानी कि देखिए लकड़ी का एक ठोस बेलन इस प्रकार से है और ये जो बेलन है इस बेलन के प्रत्येक सिरा यानी कि ये सिरा और ये सिरा दोनों से अर्धगोला खोदकर निकालता है। यानी कि यहां से देखिए ये एक अर्धगोला यहां से और एक अर्धगोला यहां से ये काट करके निकाल लेता है। ठीक, आकृति 3.11 में दर्शाया गया। देखिए ये बेलन का पृष्ठीय क्षेत्रफल और ये जो दो गो अर्धगोला बना हुआ है वो दोनों का पृष्ठीय क्षेत्रफल इसको जोड़ देंगे। तो यहाँ पर हम लोग पहले लिख लेते हैं। देखिए गिवन यानी कि दिया हुआ है बेलन की ऊंचाई, इसको यच कर देंगे और ये दिया हुआ है 10 सेंटीमीटर और बेलन के आधार की त्रिज्या, बेलन के आधार यानी कि वृत्तीय भाग का त्रिज्या, गोला का त्रिज्या ये है कितना 3.5 सेंटीमीटर। ठीक है, तो इसीलिए वस्तु के संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर क्या हो जाएगा, एक तो बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, बेलन का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल और प्लस दो गो अर्धगोला जो बन रहा है, दो अर्ध गोला का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल। अब मान रख दीजिए, देखिए बेलन का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल होता है 2 पाई आर एच प्लस अर्ध गोला का होता है 2 पाई are square और दो गो है तो दो से गुना कर देते हैं। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, देखिए 2 पाई आर 2 पाई are दोनों में इसे पहले गुना कर लेते हैं, तो 2 पाई आर एच प्लस हो जाएगा तो दूनी 4 पाई are square, फिर 2 पाई are common ले लेंगे तो हो जाएगा एच यहाँ बच जाएगा, और यहाँ देखिए 2 निकला है तो 2 रहेगा और एक आर निकला है तो आर रहेगा। अब यहाँ पर मान रख देंगे तो 2 पाई का मान 22/7 और आर त्रिज्या कितना दिया हुआ है 3.5 और इंटू एच, एच कितना है देखिए 10 सेंटीमीटर, तो 10 प्लस 2 और आर का मान है 3.5। अब उसके बाद यहाँ से देखिएगा ये कट जाएगा, देखिए अगर हम इसको हटाते हैं तो 10 नीचे आ जाएगा, 7 पच्चे 35, 5 दूनी 10, ये 2 से 2 कट जाएगा, तो आगे कितना बच जाएगा 22, तो 22 उसके बाद ब्रैकेट का मतलब गुना होता है, 35 गुना 70 यानी कि 7 और 10 तो 17। अब 17 गुना 22 अगर हम लोग कर लेंगे तो आंसर आ जाएगा। देखिए
यदि बेलन की ऊंचाई 10 सेंटीमीटर यानी कि देखिए ये जो बेलन का ऊंचाई दिया हुआ है ये दिया हुआ है 10 सेंटीमीटर और आधार की त्रिज्या यानी कि ये देखिए इसका ये पूरा व्यास हो गया यानी कि त्रिज्या यहाँ तक रहेगा। ये जो त्रिज्या दिया हुआ है वो दिया हुआ है त्रिज्या यानी 3.5 सेंटीमीटर, ठीक है। तो इस वस्तु का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल हम लोग को ज्ञात करना है। तो देखिए इसका संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल हम लोग कैसे निकालेंगे,
374 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ये देखिए 9 क्वेश्चन सॉल्यूशन हो गया, इसका स्क्रीनशॉट लीजिए। तो दोस्तों आज हम लोग इस वीडियो में क्लास 10th के मैथ का
prashnawali 13.1 का एनसीईआरटी बुक में जितने भी 9 क्वेश्चन थे उसका सोल्यूशन बताया। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक करें और हमारे वीडियो को अधिक से शेयर करें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को जरूर दबाइएगा ताकि जैसे ही आप लोग के लिए वीडियो अपलोड करेंगे उसका नोटिफिकेशन आप लोग को मिल जाएगा। धन्यवाद।